ये आपको देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पे 36,000 का प्रॉफिट है, delta neutral में दिख रहा है आपको, ठीक है। पर मार्केट में बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट Breakout दिया है, रिटेस्ट भी हो गया और मार्केट अभी उस जगह को होल्ड कर रहा है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि जब हम ऑटोमेटेड फंक्शंस में कोई ट्रेड डिप्लॉय करते हैं तो क्या होता है ना, hello everyone and welcome back to Theta Gainers again. और आज ट्यूसडे था, ट्यूसडे एंड हो चुका है बिल्कुल। और कल जो हमने बात करी थी कि इस इस एरिया के रेंज के बाहर गया तो हमें उस हिसाब से अपना जो trading प्लान है वो चेंज करना पड़ेगा। मार्केट में बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट Breakout दिया है, रिटेस्ट भी हो गया और मार्केट अभी उस जगह को होल्ड कर रहा है, ठीक है। तो अब इसमें एक कोई अंदेशा नहीं है कि हम यहाँ पे बुलिश साइड में ज़्यादा सोचने वाले हैं, बिकॉज मार्केट में बेरिशनेस का जो भी एरिया था उसको क्लियर आउट करके हम ऊपर की तरफ बढ़ चुके हैं एंड अभी तक ऐसा कोई साइन नहीं है कि मार्केट ने वहां पे कोई बेरिशनेस या एक तरीके से वीकनेस दिखाई हो, ठीक है। चार्ट में आप देख सकते हो, चार्ट में हम जो कल वेट कर रहे थे कि मार्केट यहाँ पे रुकी है, तो मैं जूम इन कर देता हूँ जरा सा आपको टू बी क्लियर। ये देखो, कल हमने एक बॉक्स बनाया था जब हम यहाँ पे बातचीत कर रहे थे कि मार्केट इस जगह पे क्या कर सकती है। तो लेट मी ये लो, ये देखो, कल हमने एक बॉक्स यहाँ पे बनाया था, ठीक है, यहाँ पे। और मैंने बोला था मार्केट अगर इन बिटवीन दिस ओपन हुई और ऊपर को गई तो this is a great opportunity for long trades. तो मार्केट ने देखो टाइम पास किया काफी देर तक, ऑलमोस्ट लगभग 12 बजे तक टाइम पास किया एंड देन मार्केट ने क्लियरली इसको ब्रेक कर दिया। मैंने सिमिलर काइंड ऑफ चार्ट यहाँ पे आपको टेलीग्राम पे भेजा था, आप देखोगे टेलीग्राम पे मैंने मॉर्निंग टाइम पे भेजा था आपको। ये देखो मॉर्निंग टाइम पे मैंने एक चार्ट शेयर किया था। इस चार्ट पे मैंने क्लियरली लिखा था कि till inside this range I don't see any direction. तो जब तक मार्केट इनसाइड दिस रेंज कब तक था, ऑलमोस्ट लगभग बारह साढ़े बारह बजे तक, और बिल्कुल एक बजे के आसपास उसने क्या किया, यहाँ पे एक Breakout दिया, ठीक है। तो जो लोग, जो भी लोग टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं है और उनको डेली की जो लाइव अपडेट्स है वो चाहिए तो वो टेलीग्राम पे ही मिलेंगी, बिकॉज यूट्यूब पे बार बार वीडियो तो अपलोड नहीं हो सकता। तो टेलीग्राम पे मैं ऐसी चीजें शेयर करता रहता हूँ। If you are not there you can join it just searching by Theta Gainers, okay. 128 के मेंबर्स हैं, आप इसे ज्वाइन कर सकते हो, आपको यहाँ पे डिटेल्स मिल जाएंगी। देन अगेन आप देखोगे जब मैंने वापस से शेयर किया था तो देखो मार्केट ने बिल्कुल उस लाइन के आसपास ही एक बहुत अच्छी ग्रीन कैंडल बनाई है, काफी एक लगभग यू कैन से 300 पॉइंट का मूव ऑलमोस्ट कवर अप हो गया था 9-10 मिनट्स के अंदर, ठीक है। एंड उसके बाद मार्केट ने एक परफेक्ट रिटेस्ट किया एंड देन ऊपर की तरफ जाने लगा। तो दिस इज बिल्कुल क्लियर कट, यहाँ पे बायर्स ने अपना इंटरेस्ट ज्यादा दिखाया है, ठीक है। तो वो चीज यहाँ पे भी हमें देखने को मिल सकती है, ऊपर की तरफ गए, रिटेस्ट हुआ और अब यहाँ पे होल्ड कर रहा है। तो क्लियर कट एक पूरा बाइंग सेटअप है। कैसे आप देख सकते हो, दिस इज ऊपर गया, साइडवेज एंड ब्रेक। तो ये एक बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट आपको Breakout देखने को मिल रहा है, ठीक है। आज मैंने क्या किया, चलो मैं आज का ब्लंडर बता देता हूं आपको वैसे, ठीक है। ये आपको देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पे 36,000 का प्रॉफिट है, delta neutral में दिख रहा है आपको, ठीक है। पर <laughs> मैं एक्सप्लेन करता हूं, delta neutral आज बिल्कुल कॉस्ट टू कॉस्ट थी। चलो लेट मी एक्सप्लेन कि हुआ क्या।
क्या होता है कि जब हम ऑटोमेटेड फंक्शंस में कोई ट्रेड डिप्लॉय करते हैं तो क्या होता है ना, हम उसमें साइकिल्स चुनते हैं। साइकिल्स मतलब जैसे delta neutral है, delta neutral में ना एडजस्टमेंट के साइकिल्स हैं, जैसे कि ये हमने दो, एक पुट और एक कॉल सेल किया, ठीक है। तो जब पहली बार ये शिफ्टिंग होती है तो that is cycle one, दूसरी बार शिफ्टिंग होती है, तीसरी बार शिफ्टिंग होती है। तो जब मैंने मॉर्निंग में डिप्लॉयमेंट इसका चालू किया तो मैंने इसके जो डिप्लॉयमेंट था स्ट्रेटजी का, उसको मैंने क्या कर दिया, साइकिल वन। बेसिकली साइकिल वन का मतलब ये है कि ये देखो स्ट्रेटजी साइकिल वन, तो ये अपने एक एडजस्टमेंट के बाद ही क्लोज हो गई। तो you can see here, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। सी हियर, इसका एंट्री टाइम ये देखो 9:31 एंटर हुआ और 10:30 के बाद 11:01 पे एग्जिट हो गया। तो मतलब जो पहला पीरियड ऑफ प्रॉफिट बुकिंग था वो यहाँ पे खत्म हो गया इस जगह पे। तो that shows me around 11,000 profit, ठीक है। जब मैं वापस से ऑब्वियसली एल्गो पे चल रहा है तो मैं उसको क्यों देखूंगा, तो जब मैंने वापस से इसको ओपन करके देखा तो मैंने देखा कि ट्रेड तो ऑलरेडी कटी हुई है जबकि मार्केट चालू है, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए। delta neutral का मतलब है वो लास्ट तक फाइट करेगा मार्केट के साथ। तो जब मैं वापस से उठा, मैंने देखा तो मैंने इसको डायरेक्टली एक तेईस पे वापस से एंट्री करी दोनों की एंड then run हुआ। तो यहाँ पे देखो क्या गैप आया है, गैप ये आया है कि ये उस टाइम पे नहीं चल रही थी जिस टाइम पे एक्चुअली ये मूव आया है। ध्यान से देखो, एक चौंतीस पे मैंने डाला और एक चौंतीस पे ये मूव खत्म हो गया था। तो फिर से delta neutral कब चली, इस कैंडल के बाद। इस वजह से उसमें ये प्रॉफिट और ये प्रॉफिट ऐड हो गया और इस कैंडल का प्रॉफिट नहीं है। तो मैं जो मैं डायरेक्टली बताना चाहिए तो एक्चुअली में delta neutral अगर देखी जाए तो delta neutral आज बिल्कुल फ्लैट है, ठीक है। फ्लैट मतलब कॉस्ट टू कॉस्ट है, ना कोई लॉस हुआ है ना कोई प्रॉफिट हुआ है। शायद पर लॉट 200 या 150 रुपए का प्रॉफिट है, that I don't consider as profit because charges और इन सब में चला जाएगा। अदरवाइज जो इसमें हुआ है this is just क्या बोलेंगे इसको, this is a mistake wise mistaken profit you can say, ये मिस्टेकन प्रॉफिट है, आप इसको आज प्रॉफिट में मत लेना, this is in cost to cost, okay, ठीक है, डन। तो चलो अभी हम डेली 15 मिनट्स एंड 5 मिनट्स में इसको जाते हैं और इसको खत्म करते हैं, ठीक है। तो अभी ये देखो मार्केट, ये वो पूरा एरिया है, ये रहा, हम्म, सिंपल, ये हमारा रेजिस्टेंस है कई दिनों से, ये हमारा सपोर्ट है कई दिनों से। ये जो ग्रीन कैंडल आई थी बड़ी, उसके बाद एक पॉज आया है और मार्केट ने दो अच्छी कैंडल्स दे दी हैं। तो डेली में तो हमें क्लियरली पता है कि this is in a bullish formation, but अगर हम 15 मिनट में जाएंगे, ये मेरा 15 मिनट का चार्ट है, ये देखो, ठीक है। 15 मिनट के चार्ट में you can see कि हमने पिछले दिन का आज breakout कर दिया है। मतलब जो पिछले दिन में इनडिसिसिवनेस थी, जो मतलब लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि हम कहां जाएं। देखो ये तो बिल्कुल डिसाइडेड है, इन्हें पता था कि इन्हें कहां जाना है, ये बुलिश थे, तो ये एक ग्रीन कैंडल है बड़ी। उसके बाद का जो डे था, उसके बाद का जो डे था उन्हें कोई डिसीजन नहीं था कि हम कहाँ जाएं, तो मार्केट कैसा रहा, एकदम साइडवेज, ठीक है। उसके बाद आज मार्केट में डिसीजन बिल्ड हुआ कि हम इन लोगों ने जो इन डिसीजन क्रिएट किया था डोजी बना के, उसको आज ब्रेक करके हम ग्रीन कैंडल बनाएंगे। तो आज ग्रीन कैंडल बनी है और ऊपर अभी तक सस्टेन्ड है, ठीक है, ऊपर अभी तक सस्टेन्ड है। तो what you can see here, मुझे क्लियरली देखने को मिल रहा है कि इस जगह पे अगर अब मैं बेरिशनेस की साइड जाना चाहूंगा intraday इन शॉर्ट टर्म, तो मुझे इस लो को ब्रेक करना पड़ेगा। ये जो लो दिख रहा है आपको, इसको मुझे ब्रेक करना पड़ेगा। क्लियर है? तो अब द परफेक्ट ट्रेड, सबसे पहले द परफेक्ट ट्रेड को सर्च करते हैं जो कि आज मिली। आज द परफेक्ट ट्रेड थी क्योंकि मार्केट फ्लैट खुल के ऊपर हो गई, जो कि हमने कल दस बार मैंने बोला था आपको। आज अभी हमारे पास क्या है, दिस, ये जो हाई है आर वन और ये जो लो एरिया है एस वन, ये जो पूरी रेंज है दैट इज 47,750 से लेके 47,250, ये जो 500 पॉइंट की रेंज है, अगर मार्केट यहां खुलती है in between this and then goes above this, this will be a follow through. और फॉलो थ्रू में ट्रेड अभी बुलिश का सहारा है, बुलिश की साइड को जा रही है, ठीक है। इफ अगर फ्लैट खुल के ऊपर ना गई, बेस्ट ट्रेड आपको नहीं मिली, फ्लैट खुल के मार्केट नीचे को आई तो you have too many obstacles, आप नीचे डायरेक्टली नहीं गिर पाओगे। आपके पास यहाँ पे एक बेस है, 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 तो आप एक बार में नहीं गिर पाओगे अगर नीचे की तरफ आ रहे हो। तो इसका मतलब ये है आपको ऐसे चार्ट्स देखने को मिल सकते हैं जिसकी वजह से आप intraday में trading नहीं कर पाओगे। ओके, तो ये मेरा रिकमेंडेशन, मैं बोल नहीं रहा हूं क्योंकि मैं ये नहीं बोल रहा कि ये चीजें कैसे होंगी क्या होंगी, पर ये जो बाइंग होती है या फिर सेलिंग होती है जो एक वन गो में गई होगी ना, वहां पे बीच बीच में कई सारे बाइंग स्टेप्स होते हैं, उन स्टेप्स पे जाके मार्केट अटकती है क्योंकि वापस से वो पुश करना चाहते हैं। तो आपको जब फ्लैट खुल के सेलिंग होगी तो यहाँ पे आपको स्पाइक्स को हैंडल करने के लिए कोई प्लान बनाना पड़ेगा, आपको क्लीन मूव मिलने के चांसेस कम है। क्लियर? ओके, तो ये फ्लैट का गेम हो गया। अगर फ्लैट की जगह फ्लैट की जगह मार्केट डायरेक्ट गैप डाउन खुल गई डायरेक्ट, तो आपको सिर्फ फॉलो थ्रू का वेट करना है and you can sell, there is no problem, because ये जो लोग हैं इनमें बियर्स अपना एक दबदबा बना लेंगे। बट अगर फ्लैट की जगह गैप अप खुल गई तो गैप अप में सिंपली आपको ये करना है, क्योंकि मार्केट बिल्कुल अप साइड में जाती चली जा रही है, तो अगर 100 पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट का गैप अप है that is fine, you can go for your bullish view, ठीक है। पर अगर बड़ा गैप अप होता है तो सेकेंड हाफ में बुलिश व्यू क्रिएट करें, फर्स्ट हाफ में आपको थोड़ा सा रिट्रेस देखने को मिल सकता है, बिकॉज जितने लोगों ने यहाँ पे बाइंग की होगी अगर उनको बड़ा गैप अप मिल गया तो कई लोग यहाँ पे बुकिंग भी दिखाते हैं, तो वो आपको एक रिटेस्ट बनाएंगे एंड देन आप 12 बजे के बाद सेकेंड हाफ में बाइंग का सेशन देख सकते हो, ठीक है। दूसरा यह है कि आज अपना क्या बोलते हैं ट्यूसडे था, कल एक्सपायरी भी है, तो एक्सपायरी के दिन आपको हो सकता है ट्रेंडी मार्केट फिर से देखने को मिल जाए, क्योंकि हमें एक ट्रेंडी मार्केट देखने को मिली थी, फिर एक पॉज देखने को मिला है, आज Breakout देखने को मिला है, तो कल फिर हो सकता है कि हमें एक ट्रेंडी मार्केट देखने का चांस मिल सकता है। तो हमने तीनों बात कर ली। इफ फ्लैट खुला ऊपर गया that will be a best trade, flat खुला नीचे गया it will be a volatile trade, down side में साइडवेज टू बेरिश रहेगा। अगर वो गैप अप खुलता है, छोटा गैप अप है तो बुलिश ट्रेंड के साथ रहो अपने, बट बड़ा गैप अप है तो सेकंड हाफ में बुलिश ट्रेंड रखना। अगर गैप डाउन हो गया डायरेक्ट तो फॉलो थ्रू के बाद सेलिंग कर सकते हो आप। तो दिस इज क्लियर कट यहाँ पे सेटअप जो आपको देखने को मिल रहा है। और हम, आप याद रखना, बहुत टाइम से एक ही रेंज के अंदर घूम रहे हैं, 48,200 और 45,000। ये जो साढ़े तीन हजार पॉइंट दिख रहे हैं ना आपको, साढ़े तीन हजार, तीन हजार पॉइंट, इसी के बीच में मार्केट एक्चुअली महीनों से चल रही है। दो महीने तो काट ही दिए, अभी आगे देखते हैं कितना टाइम देखने को मिल सकता है। ठीक है, चलिए, तो दिस इज, uh, क्लीन एनालिसिस जो मैं अपनी साइड से दे सकता था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। And if you are not on YouTube, आपने Theta gainers को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप Theta gainers को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड मेरा जो delta neutral का सेटअप है मैं उसको ऑलरेडी शेयर कर चुका हूं आपको, आप उसको भी देख सकते हो। What I am trading right now, कहां देखोगे आप? यस, सिंपल बताऊं हियर। ओके, चलो tata, bye bye and thank you.